यहां तक constant है लेकिन एक वक्त आता है कि population इनकी जोना स्टार्ट हो रहाता है किसी भी जिन से हो सकता है बाइब या फिर माइग्रेशन के बज़से मतलब कि एक जगा से दुसरे जगा लोग आ गए जिसके पॉपलिशन इंक्रीश हो गया है तो उस बज़से इंक्रीश हो गया है पॉपलिशन होते है तो एक पॉइंट आएगा कि उसके पॉपलिशन इंक्रीश नहीं होता है तो वह जाए saturation point अब जो पॉपलिशन इंक्रीश हो रहा है सपोस्स एक यह T 0 है तो यह 0, year यह होगा T1 year, T2 year तो T1 year में पॉपलिशन जो इंक्रीश हो वह इतना हो गया T1 T2 year में पॉपलिशन इंक्रीश होगा ठीक है तो इसके कुछ गोला हमे से देख लएता है जो इसके मतल Isn't हम बोरे डीशन करेंगे अब जैसे कि population at any time from start अगर हमें निकालना है तो हम लोग यह formula इस परेंगे ps मतलब ps by 1 plus m log base e inverse and d ps मतलब saturation population है पी नोट होता है population at winning और पी वन होता है population after time t1 year पीटू होता है population after time t2 year अब हमें यूज़ करना है यह formula अगर population at any time from start पूछ हम से तो हम लोग यूज़ करेंगे यह formula यहापर जो हम होता है उसको में निकालना है saturation population minus initial population by initial population और saturation population निकलेगा इस formula से 2 p0 p1 p2 minus p1 square bracket 1 p0 plus p2 bracket close by p0 p2 minus p1 square ठीक है और इसके बाद यहापर n है वो हम लोग निकाल लेंगे और एक तो बेसल देख लेते हैं यह जो formula है यह जो फर्मुला है यह जो एक निकालने का formula है 1 by t1 log e p0 ps-p1 by pin 1 ps-p0 bracket close अब इसको हम लोग इस फर्म में लिख सकते हैं log e को convert करना है में log 10 में इसके बाद से हमें 2 into 3 into करना होता है तो 2.3 into करना होता है तो 2.3 by t1 log 10 P0 ps-p1, P1 bracket में ps-p0 bracket close तो बेसिक हम लोग पास कितना formula है चार formula बन गए इक यह 1,2,3 और यह 4 इसको मैं याद रखना है अब इसके इस करके हूँ एक new vehicle solve करेंगे new vehicle मैं पूरा solve करके दिखांगी last तक calculation के साथ calculator से कैसा solve करेंगे हम लोग लोग बाल equations उतना तक पूरा में solve करके दिखांगी उप्रोफ लास तक देखिए ओ को तूपक कर लासा है हैस एल पहुण। Question is in two period of each of 20 years a city has grown from 30,000 to 170,000 & then 2300,000 there one saturation population equation of the logistic curve suspected population after the next 20 year सबसे बिले हमें saturation population निकालना है saturation population निकालने का formula हमें पता है सबसे बिले given लिख लेते हैं जोगी given दिया हुए given दिया हुए P0 एक initial population initial population 30,000 टामिंग टामिंग फिर टी नॉट था मतलब जिरो यहां से पी वन तू प्रियर्ट इच आफ ट्वेंटियर मतलब ट्वेंटियर करके बढ़ रहा है तो टी वन पहला ट्वेंटियर था जो की हो गया यहां पे सब्सक्राइब ट्वेंटियर करना है तो मतलब फॉट्टी यहर में इतना हो गया पॉपलेशन अब एक्वेशन में यूज करना है saturation population का क्या था 2P0P1P2-P1 2P0P2-P1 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 2P0 इसके बाद जो भी दिया हुआ है हम लोग उसमें पूट कर रहते हैं जैसे कि पी नॉट दिया हुआ है 30,000 तो मैं इसको शॉट कट में थोर ऐसा ऐसा लिख देते 10 x 4 लिख सकती हुआ है ठीक है उसके बाद इंटू 17 x 1 कितना था 3 4 ओके ती पावर 4 3 x 5 ओके ती पावर 5 इसके बाद इसके बाद इसके बाद इंटू 10 to the power 4 plus P2 3 x 10 to the power 5 इस तर से बुड़ा अम लोग वैलू नहीं आपे बिठा देंगे उसके बाद काल्पूलेट करते काल्पूलेटर से 2 x 4 325477 ठीक है 325477 ठीक है क्या था ये पी जो पोपलेशन अट अनी टाइम जो ने किया था saturation population 1 plus M log base E inverse and T अभी हमें निकालना है M M क्या था? P S saturation population initial population P0 saturation population हमारा कितना आया था? 3, 2, 5, 3, 2, 5, 4, 7, 7 P0 initial population कितना दिया हुथा? 30,000 by 30,000 ठीक है काल्कुलेट करने के बाद कितना था? 3, 2, 5, 4, 7, 7, 7, minus 30,000 by 30 9.85 ठीक है इतना है हमारा M अभी हम लोग को इसको इसको पूट करना है है कुछ वैल्यूस जैसे पीस था अभी यहां पर N निकालना है एन निकालना रह गया है P0, Ps-P1 by P1, Ps-P0 ठीक है P1, 20 यह था लोग 10 इसल पूपलाशन था? 10 to the power 4 3, 2, 5, 4, 7, 7, minus P1 कितना था? 30,000 P1 कितना था? ओ, sorry, P1 था 17 17 into 10 to the power 4 ठीक है उसके गाद P1 17 into 10 to the power 4 यह होगा 3, 2, 5, 4, 7, 7, minus P0, initial population था, अब का 30,000 ठीक है इसको इसको calculate करते है असल पूपलाशन के अंदर जितना वो उसको calculate कर लाती हूँ तो इतना आ रहे है तो डैकेट के अंदर जितना भी था उसको calculate करने बाद इतना आ रहे है 2 by 3 by 20 यह log 10 आपर 0.0929 अब इसको simple से calculate कर लेते है तो इतना रहे है माइनस वन वन नािन माइनस वन वन अ हूह माइनस 0.19 ठीक है तो यह आगे तो यह माइनस 0.19 अब नेक्स्ट जितना भी विलिस आ है उनको प्रेस कर दिखते हैं साट्रेशन वेलु था मुलोग का 3 2 5 4 7 7 बाइ 1 प्लस एम था 9.85 आया था 9.85 उसके बाद लॉग ए इन्वर्स एन्ड कतना है 0.1 1 9 T यह होगी हम लोग का एक क्वेशन यह होगी हम लोग का एक क्वेशन अब थर्ड क्वेशन थर्ड क्वेशन में पुछा गया था कि एस्पेक्टड पॉपलेशन आफ्टर नेक्स 20 यह मतलब 40 प्लस 20 60 यह का निकालना है कि 60 यह में पॉपलेशन टी होगे 60 यह में इम लोग को पॉपलेशन कितना होगा निकालना है तुप इसको पॉपलेशन एन इन तैम वेला फॉम्ला यह करेंगे 325 सच्च इन पॉपलेशन पॉपलेशन 477 यह बाइ 1 प्लस 9.85 लोग e- इन वर्स माइनस 0.119 इंटो इन कितना है 60 ठीक है इसके बाद हम लोग को यह काल्कुलेट करना है 325 477 1 प्लस 9.85 लोग e- कितना है काल्कुलेट करिये 0.119 into 16 7.14 7.14 माइनस माइनस यहाँ पर होगा माइनस 7.14 आ रहे ठीक है उसके बाद हम करना यह कि इस पॉर्शन को x मनना है मैं मतलब x equal to log e inverse 7.14 हमने इसको x ले लिया अस्ता बाद इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे log e inverse minus equal to x log e x inverse इसको माइनस 7.14 अब क्या करना है कि जो बेस यह लॉग 10 बेस में कनवर्ट करना है तो इंटू करेंगे इंटू 2.3 इंटू करेंगे बेस 10 में कनवर्ट होगा तो दी पावर x रहे गाई है 7.14 log 10 x equal to 7.14 by 2.3 अब इसको calculate करने के बाद आ रहा है minus 3.1 ठीक है अभी क्या करना है हमें x का value निकालना है इस x का value इस x के value को कैसे निकालना है मैं to the power x 3 minus 3.1 दिया हुआ था ठीक है यह अभी इस तर से कनवर्ट होगा यह जो 10 inverse base है यहाँ पर रहेगा x का value निकालने के लिए हमें यह step follow करना है मैं इसको यहाँ पर करके दिखाती हूँ इस side तो यह था अभी करना है कि मुझे x का value चाहिए तो x का value निकालने के लिए हम लोगो 10 to the power यह इधर आ जाएगा 10 to the power minus 3.1 इधर आ जाएगा equal to x इधर आ जाएगा यह x का इस तर से लिखेंगे 1 by ऐसा लिख सकते 10 to the power 3.1 calculate करते हैं कितना आ रहा है 10 to the power अगर 3.1 करेंगे तो कितना आ रहा है 1 to 5 9 1 to 5 8.9 कितना 1 to 5 8.9 ठीक है तो अभी दो का अंसर आ जाएगा 1 divided by 1 to 5 8.9 इतना रहा है x का value 0.00079 x equal to 0.000795 ठीक है कि आगे हम लोग का x का value अभी हम लोग को इसको put करना है वापस से इस formula में इसको calculate करने के बाद 9.85 into इतना हम लोग का x का value आया calculate करने के बाद 3,2,2,5,9,5,8 answer आ गया है हम लोग का water demand chapter हो गया है तो अभी हम लोग next purification of water supply स्टार्ट करेंगे जो कि एक बहुत important chapter है और इसमें जो important numericals exams में पूछे जाते है और जो पूछे जा सकते हैं हम लोग वो करेंगे तो मेरे चैनल को आप subscribe कर लेजिए अगर नहीं किया अभी तक और शेयर कीजिए इस वीडियो को और पास में जो bell icon है उसे प्रेस कीजिए